Hello friends, bright E-learning के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि असेसमेंट ईयर 23-24 की आईटीआर फाइल कैसे करें। आईटीआर फाइल करने का ऑप्शन incometaxdepartment की साइट पे आ गया है, तो आईटीआर कैसे फाइल करेंगे उसका प्रोसेस देखेंगे। इसके लिए सबसे पहले चलते हैं गूगल और गूगल में लिखेंगे income tax dot G O V dot in. First जो साइट दे रखी है incometaxdepartment होम पेज पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ डाउनलोड वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। डाउनलोड वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे असेसमेंट ईयर 23-24 दे रखा है, जिसमें itr 1 दे रखी है और यूटिलिटी एक्सेल बेस यूटिलिटी दे रखी है और itr 4 की यूटिलिटी दे रखी है। तो itr 1 की जो यूटिलिटी है वो हमने डाउनलोड कर ली। यहाँ पे आईटीआर you की जो यूटिलिटी है वो डाउनलोड करने के बाद ओपन करेंगे तो एक्सेल सीट यहाँ पे ओपन हो गई। ओपन होने के बाद यहाँ पे इंपोर्ट फ्री फिल डेटा का एक ऑप्शन आता है। इसके लिए क्या है, पहले जो पहले से भरी आईटीआर है उनको लॉगिन करेंगे। आईटीआर को लॉगिन करने के लिए आईडी और पासवर्ड आपको चाहिए। अगर आपके पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो इसका ऑलरेडी वीडियो दे रखा है, चैनल पे जाके आप देख सकते हैं, और पासवर्ड फॉरगेट का भी वीडियो दे रखा है, वो भी आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ यूजर नेम लिखेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करके पासवर्ड लिखेंगे और अगेन कंटिन्यू टेप पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू लॉगिन होने के बाद यहाँ पे ई फाइल पे जाएंगे, income tax return और डाउनलोड प्री फाइल्ड डेटा पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद सेलेक्ट असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे 23-24 करंट असेसमेंट ईयर दे रखा है, मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया। अगेन वो एक्सेल सीट ओपन करेंगे, इंपोर्ट फ्री फिल फाइल पे क्लिक करेंगे और जो डाउनलोड यहाँ पे अभी फाइल हुई है उसको ओके करके इंपोर्ट कर लेंगे। इससे होगा क्या, जो पहले के डेटा है जिसमें नेम एड्रेस वगैरह जो भी डिटेल है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी। तो हमने पहले से यहाँ पे फ्री फिल डेटा को इंपोर्ट कर रखा है। इसके बाद यहाँ पे नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट में सेलेक्ट करना है कि जो सैलरी मिलती है वो कहाँ से मिलती है, central government, state government, other जो भी है, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैंने मेरे केस में अदर कंपनी है तो मैं यहाँ पे अदर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आता है are you opting for new tax region, तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे 7 प्रोविजो के अंदर जो आता है उसको नो कर देंगे। नो करने के बाद यहाँ फाइल सेक्शन दे रखा है तो इसमें 139 on before due date select कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ग्रोस सैलरी दे रखा है तो ग्रोस सैलरी में जो भी सैलरी होगी वो यहाँ पे ग्रोस सैलरी लिखनी है। ग्रोस सैलरी लिखने के बाद यहाँ पे आगे अलाउंसेंस दे रखे हैं, अगर अलाउंसेंस वगैरह है कुछ एच आर ए वगैरह डी ए वगैरह जो भी है तो यहाँ से वो सेलेक्ट कर देंगे और उसका अमाउंट यहाँ पे फिल कर देंगे। हमारे केस में कोई अलाउंसेस नहीं है तो हम ब्लैंक छोड़ देते हैं। इसके बाद स्टैंडर्ड डिडक्शन जो 50,000 रुपीज़ होता है वो ऑलरेडी यहाँ पे आपको लेस होके आ जाएगा। इसके बाद जो इनकम बचेगी वो इनकम यहाँ पे जो सैलरी वो आ गई। इसके अलावा एनी अदर कोई इनकम है तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो हमारे केस में यहाँ ट्यूशन फीस दे रखी है 25,000, तो यहाँ पे मैंने 25,000 लिख दिया। इसके बाद आगे की स्टेप करेंगे।
आगे की स्टेप में वैसे काफ़ी ऑप्शन दे रखे हैं, लेकिन इतने ऑप्शन अपने काम के नहीं है। जो ऑप्शन काम के उसमें डेटा फिल करना है। इसके बाद डिडक्शन लिखेंगे। डिडक्शन में eighty C, eighty double triple C, eighty double C D काफ़ी सेक्शन दे रखे हैं। जिस भी सेक्शन में आपका अमाउंट हो यहाँ पे आपको वो डिडक्शन अमाउंट यहाँ पे लिखना है। तो वो क्या है, जो इनकम है उसमें से डिडक्शन लेस हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट यहाँ पे टोटल डिडक्शन आ जाएगा, लास्ट में टोटल इनकम आ जाएगी। टोटल इनकम पे जो टैक्स बन रहा है उसका अमाउंट यहाँ पे आएगा। एग्जेम्प्ट इनकम अगर कोई है तो यहाँ पे लिख देंगे, जिसमें agriculture income less than five thousand अगर कोई है वो आएगा। इसके बाद अगर मान लो आपका कोई टैक्स बन रहा है तो हमारे केस में दस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये टैक्स बन रहा है, जबकि सेक्शन एटी से एटी सेवन ए के अंदर क्या है बारह हज़ार पाँच सौ की रिबेट मिलती है, तो हमारे को यहाँ पे दस हज़ार पाँच सौ तीस की रिबेट मिल गई। तो हमारे केस में कोई भी टैक्स यहाँ पे पे नहीं करना। इसके बाद यहाँ पे वैलिडेट वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे sheet income detail is okay बता दिया। इसके बाद अगेन नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे टीडीएस दे रखा है। अगर टीडीएस आपका कटा हुआ है तो यहाँ पे उसकी डिटेल आपको फिल करनी पड़ेगी। टीडीएस अगर आपको देखना है कि आपका टीडीएस कटा हुआ है नहीं है तो इसके लिए आपको इनकम टैक्स रिटर्न लॉगिन करना है। उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ए एस सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ I agree proceed पे क्लिक करना है। इसके बाद व्यू टैक्स क्रेडिट पे क्लिक करना है। असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है twenty three twenty four, view as H T M L file, view download और एक्सपोर्ट एज पी डी एफ। तो यहाँ पे पी डी एफ मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद पी डी एफ डाउनलोड हो गई। पी डी एफ डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे जो भी आपका टी डी एस कटा है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी आप जो फाइल कर रहे हो वो आपको थोड़ा लेट करना है, क्योंकि जो टी डी एस का अमाउंट होगा वो लेट रिफ्लेक्ट होगा जून के अंदर, तो आपको जून के अंदर ही रिटर्न फाइल करनी है अगर आपका टीडीएस कटा हुआ तो। इसके बाद यहाँ पे वैलिडेट करेंगे और नेक्स्ट वाले टैब पे अगेन क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ अगर टीसीएस है तो टीसीएस यहाँ लिखेंगे, हमारे केस में कोई टीसीएस नहीं है। अगेन नेक्स्ट करेंगे वैलिडेट करके। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट जो टेब टेबल है वो है टैक्सेशन पेड एंड वेरिफिकेशन। यहाँ पे अगर कोई टैक्स पेड या वेरिफिकेशन कुछ डिटेल है, टीडीएस टीसीएस जो पहले अगर फिल करते तो यहाँ डेटा आ जाता। इसके बाद अगर मान लो रिफंड है तो ये जो बैंक डिटेल है इसमें आपको जिस बैंक में आपको रिफंड चाहिए उस पर टिक करना है और लास्ट में यहाँ पे पैलेस लिखना है जो भी आपका पैलेस होगा। इसके बाद अगेन वैलिडेट और नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करेंगे। इसके बाद एटीडी के अंदर मान लो आपका कोई डिडक्शन है जिसके अंदर हेल्थ इंश्योरेंस आता है तो आपको हेल्थ इंश्योरेंस की डिटेल यहाँ पे फिल करनी है। हमारे केस में नहीं है तो हम वैलिडेट ओके करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट आता है एटीजी। अगर एटीजी में मान लो आपने कोई डोनेट वगैरह किया है, डोनेशन वगैरह किया है तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी पड़ेगी। हमारे केस में नहीं है, वैलिडेट करके ओके करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद आता है सेक्शन एटी डबल जी ए। अगर मान लो आप कोई रिसर्च सेंटर वगैरह को आप मान लो डोनेट किए हो तो उसकी डिटेल आएगी, लास्ट में वैलिडेट करेंगे और इसके बाद कैलकुलेट टैक्स वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी अगर टैक्स बन रहा है तो यहाँ पे कंप्लीट वो कैलकुलेट हो जाएगा। तो हमारे केस में कोई टैक्स नहीं है तो हम लास्ट में जाके देखते हैं तो ना तो रिफंड है हमारे पास और ना ही कोई टैक्स है। अगर रिफंड या टैक्स होगा तो यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा। इसके बाद जनरेट जेसोन फ़ाइल पे क्लिक करना है और जेसोन फ़ाइल को यहाँ पे सेव कर लेना है। सेव जेसोन फ़ाइल पे क्लिक करना है। जेसन फ़ाइल को सेव करने के बाद अगेन incometax के साइट लॉगिन करनी है आईडी और पासवर्ड से, और इसके बाद फाइल पे जाना है। फाइल पे जाने का income tax return और फाइल income tax return वाले टैब पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे select assessment year 23-24 current assessment year दे रखा वो सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट फाइलिंग टाइप में ओरिजिनल, और यहाँ पे अगर मान लो ऑडिट वगैरह होती है तो यस, अदरवाइज नो, तो हमारे केस में ऑडिट नहीं है, नो कर दिए। आईटीआर टाइप यहाँ वन है वो सेलेक्ट कर लिए, कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर दिए। यहाँ पे अपलोड अटैचमेंट फाइल, जो जेसोन फाइल अभी सेव किए हैं वो जेसोन फाइल यहाँ पे अपलोड करना है, और अपलोड करने के बाद प्रोसीड टू वेरीफाई वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड टू वेरीफाई वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो आधार कार्ड में दिया हुआ है वो मोबाइल नंबर दिया हुआ है उस पे जाएगा ओटीपी, वो ओटीपी यहाँ पे सेलेक्ट करना है और ओटीपी जैसे यहाँ पे आ जाएगा, ओटीपी आने के बाद यहाँ पे ओटीपी फिल करना है और ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही वैलिडेट ओटीपी हो जाएगी, यहाँ पे जो रिटर्न है वो कंप्लीट फाइल हो जाएगी। जैसे ही ओटीपी पे क्लिक करेंगे ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा और वेरीफाई होने के बाद कंप्लीटली फाइल हो जाएगी। जैसे ही फाइल हो जाएगी इसके बाद आपको रिटर्न टैक्स रिटर्न में जाना है, फाइल इनकम टैक्स फॉर्म में जाना है। इसके बाद जो भी आपकी आईटीआर भरी होगी आ जाएगी। Thank you for watching.